Investment product में लास्ट है Arts and Collectibles. जैसे इंश्योरेंस के लिए रेगुलेटरी बॉडी है आईआरडीए, Equity मार्केट के लिए है सेबी, बैंकिंग प्रोडक्ट्स के लिए है आरबीआई, लेकिन Arts and Collectible के लिए कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है। एंड ये Arts and Collectible का मार्केट भी काफ़ी स्मॉल है। तो यहाँ पे बेसिकली Arts and Collectibles में प्रीशियस स्टोन्स हो गया, पेंटिंग्स हो गई, एंटिक्स हो गए, आर्ट ऑब्जेक्ट्स हो गए, ये सारी चीज़ें हैं आती है Arts and Collectible में, जिसकी वैल्यू लगाना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि ये ऑथेंटिक चीज़ें हैं, रेयर चीज़ें हैं। सो, जो भी इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट करना चाहता है वो काफ़ी नॉलेजेबल होना चाहिए एंड उसके साथ साथ वो वेल नेटवर्क भी होना चाहिए कि उसे पता चले मार्केट में कौन से प्राइस पे बाय एंड सेल हो रहा है। प्लस जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि यहाँ पे कोई रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, इसकी वजह से यहाँ पे फ्रॉड होने के चांसेस भी काफ़ी हाई है। इसी के साथ Arts and Collectibles यहाँ पे ख़त्म होता है, साथ साथ इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट चैप्टर भी यहाँ पे ख़त्म होता है एंड जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में।